Hello friends, welcome to my channel. आज की वीडियो में मैं आपको इस तरीके के कपड़े से बहुत ही यूज़फुल चीज़ बनाना सिखाऊँगी। अक्सर हमारे पास इस तरीके के कपड़े के टुकड़े बच जाते हैं, जिनका यूज़ मैं आज आपको इस वीडियो में बताऊँगी। तो छोटे से कपड़े के टुकड़े का यूज़ बताऊँगी मैं कि बिल्कुल जो छोटे होते हैं उन्हें फेंक देते हैं। तो आज मैं उससे बहुत ही आपके लिए यूज़फुल चीज़ बनाए, बनाऊँगी। तो सबसे पहले हमें एक कपड़े का पीस इस तरीके से ले लेना है, इस तरीके से, और यहाँ पर एक निशान लेना है इस तरीके से। एक निशान लगा लिया मैंने चार इंच पे। आप इस तरीके से एक निशान लगा लीजिए। तो आप चार इंच चौड़ा और चार इंच लंबा एक कपड़े का पीस निकाल लीजिए इस तरीके से। ये देखिए मैंने बिल्कुल निकाल लिया है। और ऐसे ही हम एक और पीस इसका निकाल लेंगे दूसरे कपड़े से। आपके पास प्लेन कपड़ा नहीं है तो कोई भी टुकड़ा हो, प्रिंटेड हो, आप प्रिंटेड का भी बना सकते हैं। कोई भी कपड़ा हो आप उसके साथ मैच करके बना सकते हैं इस तरीके से। तो ऐसे ही हमें एक और पीस निकालना है। देखिए मैंने ये दो निकाल लिए हैं, दो कलर के। अब इसके बाद हमें इसे इस तरीके से मोड़ना है और दूसरे वाले को भी इसी तरीके से मोड़ना है दोनों को। इसे बराबर कर लें अगर ये छोटा बड़ा है, और आप इसमें पहले प्रेस कर लीजिए। देखिए इसमें सलवट आ रही है, लेकिन आप इसमें अगर आपके ऐसे कपड़ा है तो आप उसमें पहले प्रेस कर लें। अब आ, हम इसको इस तरीके से मोड़ेंगे और इसमें हम सिलाई करेंगे। तो चलिए मैं मशीन में इसमें सिलाई करके आपको दिखाती हूँ। इस तरीके से रखना है हमें कपड़े के ऊपर कपड़ा। देखिए नीचे ये वाला तिकोना और ऊपर इसके ऊपर ये वाला। पहले हम इसे ज्वाइंट कर लेंगे। ये सिलाई आप बाद में खोल भी सकते हैं। इसके बाद हमें एक डोरी लेनी है। देखिए मैंने ये डोरी ली है, इसको इस तरीके से मोड़ना है और यहाँ बिल्कुल किनारे से सिलाई करते हुए यहाँ पर मोड़ के सिलाई कर लेनी है इस तरीके से। तो मैंने ये सिलाई कर ली है, एक्स्ट्रा धागे को हम काट लेंगे। और अब मैं आपको इसे सीधा करके दिखाती हूँ।
ये देखिए, ये सुंदर सी लटकन बनकर तैयार है और इसे आप अपनी ड्रेस के लिए, ब्लाउज, सूट किसी के लिए भी बना सकते हैं मैचिंग। इस तरीके से मैंने पुराने कपड़े का यूज़ किया है, बचे हुए कपड़े का आप भी इस तरीके से बना सकते हैं। और वीडियो आपको कैसी लगी, वीडियो पसंद आए तो एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। मिलते हैं अगली नई वीडियो में।